नमस्कार दोस्तों, aaosikhen channel में आपका स्वागत है। आज मैं एक बेहद खूबसूरत डिज़ाइन लाई हूँ जो देखने में Croshiye के डिज़ाइन जैसा लगता है, बहुत जल्दी बनके तैयार होता है। और इसे बनाने में के लिए हमें तीन के मल्टीपल फंदे चाहिए और दो फंदा एक्स्ट्रा। ऐसे तीन तीन हम गिने तो लास्ट में दो फंदा आना चाहिए एज स्टिच के लिए। तो इसमें हम मैंने ग्यारह फंदे डाल रखे हैं। तो बॉर्डर बनाने के बाद ये डिज़ाइन का पहला लाइन है और सामने से तो हम एक फंदा सीधा बना लेंगे। फिर सभी फंदों को हम तीन बार ऐसे लपेटेंगे और सीधा बुन लेंगे। ऐसे सीधे की तरफ से ऐसे डालेंगे और एक बार लपेटा, दो बार लपेटा और तीन बार, तीन बार लपेटते हुए सीधा बुन लेंगे। एक, दो, तीन बार लपेटा और सीधा बुन लिया। तो इसी तरह तीन बार हम सिलाई में ऊन लपेटते हुए सभी फंदों को सीधा बुन लेंगे। और लास्ट फंदे को सीधा बुन लेंगे। तो इस तरह हमारा पहला लाइन कंप्लीट होता है। अब हम रॉन्ग साइड में हैं और ये है डिज़ाइन का दूसरा लाइन। तो पहले फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे। अब ऊन को दूसरी तरफ करेंगे। अब तीन फंदों को हम खोलेंगे, एक, दो, तीन। तीन फंदों को खोलेंगे और इन तीनों फंदों को हम बाएं सिलाई में कर लेंगे और फिर फ्रंट लूप से सामने की तरफ से ऐसे सिलाई डालेंगे और एक सीधा फंदा बनाएंगे। अब हमें इन फंदों इन्हें गिराना नहीं है, ऊन को अपनी ओर करेंगे और फिर इन्हीं तीनों में हम एक और सीधा फंदा बनाएंगे। तो देखिए तीन फंदों से हमने तीन फंदे बना लिए। अब इसे गिरा देंगे। अब नेक्स्ट तीन फंदे हम खोलेंगे, दो, तीन। तीनों को खोल के बाएं सिलाई में चढ़ाएंगे और फ्रंट लूप से यानी तीसरे की तरफ से ऐसे सिलाई डालेंगे और एक सीधा फंदा बनाएंगे। फिर ऊन अपनी ओर करेंगे और फिर इसी में इन्हीं तीनों में एक और सीधा फंदा। तो तीन से हमने तीन फंदे कर लिए। नेक्स्ट तीन फंदे हम खोलेंगे और फिर इन तीन फंदों से हम तीन फंदे बना लेंगे।
एक बनाया, ऊन अपनी ओर किया और फिर इसी में एक और बनाया। तो हमारे देखिए जितने फंदे थे वापस उतने फंदे हो गए। अब उनको अपनी ओर करेंगे, लास्ट फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे। तो देखिए ये हमारा डिज़ाइन बनके तैयार हो गया। अब फिर हम इन्हीं दोनों लाइनों को वापस दोहराएंगे। पहले फंदे को सीधा बुनेंगे, शेष सभी फंदों को सिलाई में तीन बार ऊन लपेटते हुए सीधा बुनेंगे। तीन बार लपेटा, सीधा बुन लिया, तीन बार लपेटा और सीधा बुन लिया। तो सभी फंदों को सिलाई में तीन बार ऊन लपेटते हुए सीधा बुन लेंगे और लास्ट फंदे को सीधा। तो देखिए हमने तीसरी लाइन कंप्लीट कर लिया। तीसरी लाइन हमारी पहली लाइन की तरह ही बुना जाएगी। तो दो ही लाइन का ये डिज़ाइन है और इन्हीं दोनों लाइनों को हमें दोहराना है। रॉन्ग साइड से पहले फंदे को हम उल्टा बुनेंगे, उन दूसरी ओर करेंगे। अब तीन तीन फंदों को खोलते जाएंगे और इन्हें बाईं सिलाई में लेके फ्रंट लूप से तीन फंदे बना लेंगे। इन तीन फंदों से हम वापस तीन फंदे बना लेंगे। नेक्स्ट तीन फंदे खोलेंगे और बाएं सिलाई में इन्हें चढ़ाएंगे। उसके बाद फ्रंट लूप से यानी तीसरे की तरफ से हमें पहले की तरफ ऐसे निकालना है, सीधा बुनना है, फिर ऊन अपनी ओर और फिर सीधा। नेक्स्ट तीन फंदा खोलेंगे, बाएं सिलाई में तीनों फंदों को चढ़ा कर लेंगे, फिर फ्रंट लूप से सीधा बुनेंगे, ऊन अपनी ओर करेंगे और फिर सीधा, और लास्ट फंदा एज स्टिच है, इसे हम उल्टा बुन लेंगे। तो देखिए ये हमारे डिज़ाइन बनते चले जा रहे हैं। देखिए लपेटे हुए फंदे खोल के बनाने से ये डिज़ाइन बड़ा बड़ा बनता जा रहा है, इसलिए ये बहुत जल्दी बन के तैयार होता है। देखिए फ्रेंड्स, ये सामने की तरफ से है और ये है रॉन्ग साइड। दोनों तरफ से देखिए कितना खूबसूरत है।
तो फ्रेंड्स, design आपके सामने है। आशा है आपको पसंद आया होगा। यदि आपको design अच्छा लगा हो, मेरे बताने का तरीका अच्छा लगा हो, तो कृपया इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, design को अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में शेयर करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।